नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। बरसात,मदर इंडिया, शोले नहीं, ये थी भारत की पहली ब्लॉकबस्टर फिल्म। तीन साल तक थिएटर में लगी रही थी Kismet. भारतीय सिनेमा की कुछ ब्लॉकबस्टर फिल्मों में मुगले आजम, शोले, हम आपके हैं कौन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, गदर एक प्रेम कथा, Baahubali two the conclusion, Dangal, three idiots, Jawan और पठान भी शामिल हैं। आजकल थिएटर्स में राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर की फिल्म का बोलबाला है। फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पाँच सौ छियासी करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। इसके साथ ही लो बजट में बनी ये हॉरर कॉमेडी फिल्म ने कई बड़े बजट की फिल्मों को फिल्मों का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। लेकिन क्या आप उस भारतीय फिल्म के बारे में जानते हैं जिसे पहली बार बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर करार दिया गया था और इस फिल्म का नाम था Kismet, और ये फिल्म साल 1943 में रिलीज हुई थी। बॉम्बे टॉकीज ने इस फिल्म का निर्माण किया था और ज्ञान मुखर्जी ने निर्देशन की कमान संभाली थी। Kismet की बात करें तो kismat movie में अशोक कुमार, मुमताज शांति और डेविड भी अहम किरदारों में नजर आए थे। Kismet न केवल भारतीय सिनेमा की पहली ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, बल्कि बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ रुपए का आंकड़ा छूने वाली पहली भारतीय फिल्म भी बनी थी। साल 1943 में एक करोड़ रुपए से 2025 में 2500 करोड़ रुपए तक भारतीय सिनेमा ने एक लंबा सफर तय किया है। इत, इतना ही नहीं बल्कि Kismet पहली ऐसी फिल्म भी थी जिसमें हीरो को ग्रे शेड कैरेक्टर में दिखाया गया था। यानी इस फिल्म से पहले तक के लीड रोल में काम करने वाले एक्टर्स का कैरेक्टर हमेशा पॉजिटिव दिखाया जाता था, लेकिन Kismet में अशोक कुमार ने शेखर नाम के एक जेब कतरे और ठग का किरदार निभाया था। उस जमाने में ये बहुत बड़ी बात हुआ करती थी क्योंकि एक्टर्स को टाइप कास्ट किए जाने का डर बना रहता था, लेकिन अशोक कुमार ने ये रिस्क लिया और कामयाब भी हुए। अब शाहरुख खान से लेकर रणवीर सिंह तक ये ग्रे शेड कैरेक्टर कर चुके हैं। फिल्म की बात करें तो कोलकाता के रॉक्सी सिनेमा में एक सौ सतासी हफ्तों तक चली थी फिल्म। यह फिल्म एक अविवाहित लड़की के गर्भवती होने पर बनाई गई थी। स्टोरी लाइन आज के समय में बेशक सामान्य लग सकता है, लेकिन साल 1943 में ऐसी फिल्में लिखना बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। लेकिन लोगों को स्टोरी लाइन पसंद आई और फिर क्या था, लगातार तीन साल तक ये फिल्म थिएटर में लगी रही। ये फिल्म कोलकाता की रॉक्सी सिनेमा में एक सौ सतासी हफ्तों तक चली थी। Kismet को बाद में तमिल भाषा में प्रेम पासम और तेलुगु में भाले रामू रामुदु नाम से बनाया गया था।
Kismet का ये रिकॉर्ड 32 साल बाद रमेश सिप्पी की शोले ने तोड़ा था। शोले लगातार पाँच साल तक कोलकाता के मिनर्वा थिएटर्स में चली थी। किस्मत की सफलता ने अशोक कुमार को उस दौर के बड़े एक्टर्स की लिस्ट में लाकर लाकर खड़ा कर दिया था। किस्मत का एक गाना भी था, आज हिमालय की चोटी से दूर हटो ये दुनिया वालों को। ब्रिटिश गवर्नमेंट बैन करना चाहती थी। हर साल 16 सितंबर को National Cinema Day मनाया जाता था, मनाया जाता है और इस साल ये 20 सितंबर को मनाया जाएगा। इसी मौके पर देश भर के फिल्म प्रेमियों के लिए मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने शानदार ऑफर पेश किया है।